ये वीडियो मैं आप सभी फ्रेंड्स के लिए और टीचर्स कम्यूनिटी के लिए बना रहा हूँ या उन सभी लोगों के लिए जो अपना एक एडूकेशनल चैनल बनाना चाहते हैं और टीचिंग में अपना कैरियर ग्रो करना चाहते हैं यूट्यूब पे अगर आप इंट्रेस्टेड हैं इस चीज में तो मेरे इस सारे कॉंसेप्ट को मेरे इस एक्सपिरियंस को समझिए जो मैं आप से शेयर करना चाहता हूँ और अपने चैनल को बना के ग्रो करिए देखिए मैंने जब अपना चैनल शुरू किया तो करीब आज से साथ आठ महीने पहले इस चैनल को शुरुआत किया और विदिन दिस सैवन मन्थ मैंने अपना चैनल मॉनिटाइज भी करा लिया और मेरे सब्सक्राइबर्स भी आज धाई अजार के करीब हो चुके हैं जो एजुकेशनल चैनल के रिलेशन में बहुत अच्छी ग्रोथ है और मेरे व्यूज और मेरे वाच टाइम भी बहुत अच्छा है तो मैं आपसे अकना एक्स्पिरियंस शेयर करना चाहता हूँ कि आप कैसे अपने चैनल को ग्रो करें और कैसे बनाए और आज के टाइम पे जब ऑनलाइन एजुकेशन ही एक बहुत बड़ा रास्ता है हमारी कोविट की सिचुएशन में तो बहुत जरूरी है कि अधिक से अधिक टीचिर्स अधिक से अधिक लोग अपने यूट्यूब चैनल के थुरू इस्टुडेंट्स को एजुकेशन दें मैंने जो शुरुआत की उसमें बहुत जादा कुछ अरेंजमेंट नहीं किये सिर्फ मेरे पास एक मुबाइल एक स्टैंट और एक ये बोल्ड आप देख सकते हैं ये बोल्ड था शुरुआत में तो मैंने सॉफ्ट बोल्ड वाइड बोल्ड लेके शुरू किया इस चैनल को बनाने के लिए ग्रो करने के लिए कुछ टिप्स हैं कुछ चीजे हैं कुछ अरेंजमेंट्स हैं जो आपको करने होते हैं जिसके बारे मैं मैं अपना एक्सपिरियंस शेयर करता हूँ आपसे और अगे एक और वीडियो इसके बाद मैं बनाऊँगा जिसमें मैं आपको ये बताऊँगा कि कैसे मैंने 4000 घंटे का वाच टाइम और 1000 सब्सक्राइबर बहुत जल्दी ही एचीव कर लिए और उसके लिए क्या टेक्नीक्स और ट्रिक्स अपनाई वो तरीके भी बताऊँगा लेकिन पहले आज आप ये देखिए कि एक एजूकेशनल चैनल बनाने के लिए हमको बेसिकली किस सेटप की जरूरत पढ़ती है आम तोर से लोग मानते हैं कि हमको बहुत बड़ा कोई कैमरा चाहिए कोई बहुत बड़े एक्यूपमेंट्स चाहिए या बहुत कुछ चाहिए लाइटिंग अरेजमेंट एक स्टूडियो जैसा नहीं बिलकुल नहीं चाहिए जो सबसे बड़ी रिक्वाइर्मेंट है वो है आपके अंदर का पैशन एंथूजियाजम सबसे पहले ये चाहिए आपके अंदर इस्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए एक फील होना चाहिए हमको इस्टूडेंट्स को पढ़ाना है और उस जोश के साथ आपको इस फील्ड में आना है साथ में जो सबसे जादा इंपॉर्टेंट है कंसिस्टेंसी जिसको आम तोर से अधिकतर लोग नहीं रखते हैं देखेंगे यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल्स हैं वो 100-200 सबस्क्राइबर तक पहुंचते हैं थोड़े दिन चलते हैं उसके बाद उस पे वीडियो आना बंद हो जाते हैं कोई चीज नहीं आती है क्यों क्योंकि बहुत जल्दी ही लोग निराश हो जाते हैं और अपने काम को बंद कर देते हैं आपको ऐसा नहीं करना है तो यह सबसे पहले दो मोटिवेशनल चीज़े हैं जिसको आप ध्यान रखकें अब हम आते हैं हमें क्या-क्या अरेंजमेंट करने होंगे सबसे पहले सबसे पहले तो आपके पास एक मोबाइल होना चाहिए बहुत बढ़िया मोबाइल भी नहीं चाहिए एक सिंपल मोबाइल चाहिए अब मैं जिस मोबाइल से बनाता हूँ यह ओपो का F1 मोबाइल है जिसके सेलफी कैमरे का यूज़ करके मैं मोबाइल पे यह अपने सारे वीडियो शूट करता हूँ तो पहली पॉइंट है आपको जो मैंने बोला कि एंतुजिया आदम होना चाहिए और लंबे समय तक काम करने के लिए आदत होनी चाहिए क्योंकि टीचिंग में ऐसा बिलकुल नहीं होगा कि आपके सब्सक्राइबर की ग्रोथ बहुत फास्ट हो म्यूजिक चैनल जैसे गेम्स के चैनल जैसे पर होगी सबस्टेंशियल होगी लेकिन वो कौालिटी पे डिपेंट करेगा तो सबसे पहले आप एक मुबाइल कैमरा लेंगे जिसमें आप सेल्फी कैमरे से बनाएए दूसरी बात एक बोर्ड लीजिए अब मेरा एक्स्पिरियंस क्या रहा पहले मैं वाइट बोर्ड पे पढ़ाता था आप अगर मेरे पुराने वीडियोस को देखें तो वाइट बोर्ड पे जब मैं ब्लैक इंग से लिख रहा हूँ तो विजिबिलिटी कम थी तो मैंने उसको चेंज किया और ग्रीन बोर्ड लगाया ग्रीन पोर्ड पे मैं चॉक से लिखता हूँ तो जब वाइट चॉक से लिखता हूँ तो विजिबिलिटी बहुत अच्छी आ जाती है तो इस स्टुडेंट्स को दिखता बिलकुल क्लियर है ये दो काम किये तीसरा मैंने क्या किया एक्थ्यूप्मेंट्स के नाम पे एक थीन स्टैंड्स बनाके उसमें LED ट्यूब लाइट्स लगाके लाइटिंग का अरेंजमेंट किया क्योंकि लाइटिंग अरेंजमेंट प्रापर होना चाहिए आप देख सकते हैं मेरे वीडियो में lighting management बिलकुल proper आता है तो clarity आती है वीडियो में चौथा गाम किया मैंने माइक लेना बहुत जरूरी है ये बोया का माइक आप देख सकते हैं ये माइक लगबग 1000 रुपए का माइक आता है आप इसको खरी दिये और इससे लगाके जब वीडियो बनाएंगे तो बिलकुल clear audible voice आपको सुनाई पड़ेगी तो जस इतने से equipment चाहिए और एक stand चाहिए अब तो stand मिलने भी लगे है market में, online आप मगा लीजे कोई भी एक stand, simple सा stand मगाईए और उसके तरू अरेंज करिए अपने mobile को को edit भी करना बहुत जरूरी है basic editing आनी चाहिए कोई बहुत ज़्यादा editing जरूरत नहीं है लेकिन आना तो चाहिए अब आती है उससे भी ज़्यादा important बात कि teaching के समय अगर आपको अपना subscriber बढ़ाना है अपना watch time बढ़ाना है views बढ़ाने है तो quality of education कैसी होनी चाहिए उसके लिए बहुत जरूरी है कि आप जो भी बोलें वो explanatory हो clear to हो students और आप एक concept को लेके चलें और continuously videos को डालें आप अगर एक topic का एक video डालके उसको अधूरा चोड़ देंगे तो link हतम हो जाएगा इस students आपका subscriber नहीं बनेगा इसके लिए जरूरी है कि आपने एक topic लिया उस topic को लेके consistency से लंबे समय तक videos डालिए इस बात की बिलकुल चिंता मत करिए कि कितने views आ रहे हैं initially देखिए initially क्या होगा views काम आएंगे क्यों काम आएंगे क्योंकि देखिए आप मान लिए class 10 के student को physics पढ़ा रहे हैं chemistry पढ़ा रहे हैं तो सिर्फ वही particular student physics या chemistry को देखेगा या वो आपने friends को share करेगा अगर आप 12 का topic पढ़ा रहे हैं तो 12 के topics हैं 12 का related student उसको देखेगा बाकी तो कोई नहीं देखेगा यही अगर हमारा game channel होता तो सब लोग देखते उसमें आपका viewership subscribership जल्दी बढ़ती है पर निराश होने की बात नहीं है educational channel में भी बढ़ती है पर quality होनी चाहिए इसके लिए जरूरी है कि आप जो भी explain करें आराम से करें अच्छे से करें एक एक point को clear करें और bold पे उसको लिखें भी समझाएं भी सिर्फ लिख देंगे और पढ़ देंगे तो भी फाइदा नहीं होगा अगर आप सिर्फ बोल रहे हैं और लिख नहीं रहे हैं तो भी फाइदा नहीं होगा आपको अगर अपने subscriber को increase करना है और अपनी students की subscribership को strong करना है तो आपको दोनों काम करने पड़ेंगे explanation को proper देना पड़ेगा तो यहां पर मैंने जो आपको बताया तो सबसे पहली बात आगई motivation अपने अंदर रखिए confidence को lose नहीं करिए आप देखेंगे आपका channel grow करना शुरू कर देगा आपके equipment proper होने चाहिए बहुत महंगे instruments की equipment की जरूरत नहीं है simple जो मैंने आपको equipment बताए उनका use करिए और अपने teaching के procedure को बढ़िया बनाईए अपने topics को decide करिए एक गलती यहां पर लोग और करते हैं teachers कि आज आज वो physics पढ़ा रहे हैं कल biology पढ़ाने लगे पर सो mathematics पढ़ाने लगे आप अपने channel को एक brand बनाईए अब मैं आपको पढ़ाता हूँ मैं physics का teacher हूँ physics पढ़ाता हूँ और mathematics पढ़ाता हूँ और इस relation में reasoning के videos डालता हूँ देखिए यह सारी चीज़े interrelated है लेकिन अगर मैं biology पढ़ाना शुरू कर दूँगा यहाँ पे तो मेरा brand खत्म हो जाएगा और बिना brand के आप आगे नहीं बढ़ाएंगे तो अपने brand को बनाईए और progressive manner में आगे बढ़िए educational के teaching career में आपको इस तरह की video बनाने में थोड़ा time तो लगेगा लेकिन आप certainly grow कर जाएंगे इसका जीता जाकता सबूत मैं आपके सामने हूँ जो grow कर रहा है और अभी भी बहुत मुझे grow करना है अभी तो मेरी starting का आप कह सकते है I hope मेरी आपको सारी ये बातें समझ में आई होएंगी आप इसको follow करिए और अपने channel के लिए आगे बढ़िए अगर आपको कोई confusion है किसी भी तरह की equipment related कोई भी confusion है कि हम कैसे किस काम को करें उस related comments आप मेरे को जरूर दें मैं आपकी वो problem को जरूर दूर करूँगा क्योंकि in general किसी चीज़ को बताना एक अलग है लेकिन जब मैं इस teachings related videos बनाता हूँ तो ये मेरा experience है जो मैंने खुद gain किया है कि इन teaching के videos को बनाने में क्या difficulties आती है और कैसे इसको rectify किया जाता है तो आप अपने comment जरूर लिखिए मैं उन comments के आधार पे आपको आपके suggestions के आधार पे और videos बना के दूँगा और एक चीज़ और बताऊँ एक और इसके बाद मैं वीडियो बनाऊँगा जिसमें मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे मैंने अपने 4000 घंटों का watch time और 1000 subscriber का target बहुत जल्दी पूरा किया और अपने channel को monetize कराया I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा जरूर इसको subscribe करिएगा और अगले वीडियो के लिए wait करिए Thank you